हलो फ्रेंड्स आपने पिछले वीडियो में हमारे गेस्ट्रॉइ स्टेज में आपके डवलप्मेंट पड़ा तो आगे हम चलेंगे गेस्ट्रॉइ स्टेज में फॉर्दर डवलप्मेंट तो देखी हमने आपको यहाँ पर बताया था अम्नियोटिक कैविटी बन गई थी और अम्नियोटिक कैविटी में अम्नियोटिक फ्ल्यूट था जिसमें हमारा एंब्रियो फ्लोट करता है और इस समय हमारा एंब्रियो दो जर्मलेर का बन गया था सबसे पहली जर्मलेर बनी थी endoderm और दूसरी जर्मलेर बनी थी ectoderm. अब हमारे endoderm की जो cell हैं आपके cubical shape की हो जाती हैं और ये cubical shape की होने से ये cavity थोड़ी छोटी हो जाती है. इसे हम कहते हैं primary york cell. तो इस तरीके से ये हमारे endoderm के दौरा जो cavity surrounded है वो है primary york cell. अब देखिए आगे के development में profoblast की cell proliferate होके कुछ cell का mass बनाती हैं और ये cell का mass profoblast और endoderm के बीच में फिल हो जाता है. इसे कहते हैं हम extra embryonic mesoderm. इसे extra embryonic mesoderm क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो mesoderm बनी हैं, ये अपके embryo के बाहर बनी हैं. इसलिए से हम extra embryonic mesoderm कहते हैं. और ये extra embryonic mesoderm की जो cell हैं, trophoblast और embryo के बीच में आ जाती हैं. और उपर trophoblast और amniogenic cell के बीच में भी फिल हो जाती हैं. इसी समय, extra embryonic mesoderm में भी एक space develop हो जाती हैं. और ये space develop होने से extra embryonic mesoderm भी दो layer में differentiate हो जाती हैं. और जिसकी दोनों layer के बीच में ये space develop हो जाती हैं. इस space को कहते हैं extra embryonic sea loom. तो extra embryonic sea loom बनने से extra embryonic mesoderm की cell दो layer में differentiate हो गई. बाहर वाली जो layer है जो trophoblast को line कर रही है उसे कहेंगे हम आपके पैराइटल extra embryonic mesoderm और जो extra embryonic mesoderm के layer endoderm को सरांग कर रही है उसे कहेंगे visceral extra embryonic mesoderm तो पैराइटल और visceral extra embryonic mesoderm के बीच में जो space develop हो गई उसको क्या कहा extra embryonic sea loom यह extra embryonic sea loom इधार तो develop हो जाती है लेकिन यह sea loom आपके trophoblast और amniogenic cell के बीच में develop नहीं होती इसके मतलब trophoblast और amniogenic cell के बीच में extra embryonic mesoderm as usual present रहती है जो future का connecting stock बनाती है और यह connecting stock जो embryo को hold किये रहता है amniotic fluid में तो इस तरीके से यह हमारे embryo का development हुआ जिसमें हमारा embryo दो germ layer का बन गया endodum और दूसरी eptodum जिसमें endodum cubicle shape की हो जाती है और eptodum columnar shape की हो जाती है और अंदर जो cavity थी यह आपकी secondary york sec में convert हो जाती है तो यह रहा हमारे दो germ layer वाला embryo और तीसरी germ layer जिससे हम कहेंगे mesodum वो सबसे last में बनती है जिसका development हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में तो प्लीज इस वीडियो को like करें share करें and subscribe करें और हाँ icon bell जरूर पजाएं जिससे आपको हमारे अगले वीडियो के notification मिलते रहें